प्रदेश भर में दस्वी बोर्ड की परिक्षा का परिणाम घोशित हुआ जिसमें खरगोन जिले की एक बाला ने अपनी पढ़ाई का ऐसा जोहर दिखाया कि सब देखते रह गए जी हम बात कर रहे हैं खरगोन जिले की चातरा महक खान की जिसने 300 में से 296 अंकल लाकर अपने परिवार सही जिले का नाम रोशन किया है हम आपको बता दे की महक के पापा साइकल का पंचर जोडने का काम करते हैं और मेहनत मजदूरी करके अपने परिवार का लालन पालन करते हैं लिहाजा गरीबी के हालात से गुजरने के बावजूद महक ने ट्विशन कोचिंग के बिना दसवी की परिक्षा पास करके प्रदेश में नौवी रिंग पर इस्थान पा कर अपनी साख जमाई है परिक्षा परिणाम के आते ही संस्था के शिक्षक और खुझ जिला शिक्षा अधिकारी के के डोंगरे लड़की के पिता की पंचर दुकान पर पहुँचे और छात्रा सहीत उसके पिता को शुपकाम नाई दी इस दोरान मीडिया से चर्चा में महक ने बताया कि वह अपनी महनत और लगन के दम पर डॉक्टर बनकर गरीब लोगों को स्वास से लाप देना चाहती है बरहाल महक सहीत जिले के एक ओट छात्रा मानसी यादों ने भी महक से केवल एक अंक कम पाकर जिले का नाम रोशन करने में सभागिता निभाई जो वाकई में तारिफे काबिल है भारती नियूस के लिए खरगों से रजाख खान की रिपॉर्ट बहुत अच्छे रिए रिजल्ट मेरी स्टैट्में नाइंध पोडिशन आई है और आपके नंबर? मेरी नंबर 300 मेरे 296 आई है बहुत बहुत कंग्राचुरेशन आप का रिजल्ट देखके आपका कैसा महसूस हुआ? बहुत अच्छा लगा रिजल्ट एक काफी अच्छा था आपके घर वालों ने भी आपके बहुत तारिफ करी होगी? तो आप ने इस पढ़ाई के लिए और इतने नंबर पाने के लिए क्या थियारियां करी? मेरा वही नॉर्मल रूटीन था जो सभी बच्चों का होता है विट्टू ऐसा एक कॉंसंट्रेस से मैंने स्टड़ी की है तो आप बाकी बच्चों को भी सेम रायत देना चाहेंगी? हाँ बिल्कुल इसी तरीके से और भी बच्चे नंबर अपने ला सकते हैं आपके पापा क्या करते हैं? मेरे पापा मैकेनी के स्टरावद में है तो आप बड़े होके क्या बना जाती है? मेरे बड़े होके डॉक्तरा बना चाहती है मेरा पेइनफोल के रिजल्ट अब बहुत अच्छा रहा है मैंने 295 मार्क्स प्राप्त के हैं और मैं डिस्टिक में पास पोजिशन हासी है आपको रिजल्ट देखके कैसा लगा? मुझे रिजल्ट देके बहुत खुशी महसुस हुँ है और मेरी पेमेली आलो को भी बहुत खुशी हुईं अपने महीं इसन्हार मेरे मेरेस्ट देशन के अच्छा पॅर्छट मुझे जो आपके पापा क्या करते हैं कि यह अब बड़े होगे क्या बनना चाहिएंगी मैं बड़े होगे परशास्तिक सेवा मी जाना चाहती हैं और देश की सेवा नहीं जाना है आज तेन बोल्ट का रिजल टेकलेर वा है और इसने हमारी खुशी का हम लोग बेकल को बेकल खुशी हमारी तो है वो इतनी बड़ गजी कि हम विश्वास निकासते कि बड़नों बच्ची नितना बड़िया इतना अच्छा रिजल आए एक बच्ची डिस्टिक में टॉपर र झाले बाए